दशकों तक उपेक्षित रहा गोरखपुर का रामगढ़ताल योगी सरकार द्वारा किए गए कायाकल्प के बाद वाटर स्पोर्ट्स का हब बनता जा रहा है। पिछले साल खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स के तहत रोइंग की राष्ट्रीय प्रतियोगिता की सफल मेजबानी करने के बाद यहां सब-जूनियर national rowing championship का आयोजन किया गया। चैंपियनशिप 22 अक्टूबर से शुरू हुआ था और 26 अक्टूबर यानी कि आज फाइनल मुकाबले खेले गए। चैंपियनशिप के समापन अवसर पर मुख्यमंत्री Yogi Adityanath का सानिध्य प्राप्त हुआ। इस दौरान वे गेम का आनंद लेते हुए और तालियों से खिलाड़ियों का हौसला बुलंद करते हुए दिखे।
उत्तर प्रदेश अब मेरठ में अपना पहला स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी भी बना रहा है, जो बहुत शीघ्र बनकर के तैयार होगा। खेल और खेल गतिविधियों को आगे बढ़ाने और खिलाड़ियों को प्रोत्साहन करने के लिए आज डबल इंजन की सरकार पूरी प्रतिबद्धता के साथ कार्य कर रही है और मुझे प्रसन्नता है कि रोइंग फेडरेशन ने सब जूनियर नेशनल चैंपियनशिप को गोरखपुर में आयोजित किया है और आज इससे जुड़ी भी प्रतियोगिता का अब ये फाइनल मैच यहां पे चल रहे हैं वर्तमान में। मुझे पूरा विश्वास है कि आपका ये गोरखपुर का जो ये प्रवास है, इस फेडरेशन का भी और इस प्रतियोगिता का भी ये आनंदपूर्ण रहा होगा। आप सबके जो मेडल जीत रहे हैं उन सभी खिलाड़ियों को मैं बधाई देता हूं जिन्होंने बेहतरीन प्रयास किया लेकिन मेडल से वंचित रहे हैं, उनके प्रति मेरी सहानुभूति है, लेकिन उनका प्रयास कभी विफल नहीं होगा, बल्कि आने वाले समय में वे और अच्छा प्रदर्शन करेंगे तो मेडल उन्हें केवल यहीं पे नहीं बल्कि राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय प्रतियोगिताओं में उन्हें मेडल अवश्य प्राप्त होगा। इस विश्वास के साथ मैं एक बार फिर से रोइंग फेडरेशन ऑफ इंडिया को, उत्तर प्रदेश रोइंग एसोसिएशन को और उनके सभी पदाधिकारियों को हृदय से धन्यवाद देते हुए आप सबके प्रति अपनी मंगलमय शुभकामनाएं देता हूं। आप सबको दीपावली की भी हृदय से बधाई और मंगलमय शुभकामनाएं देता हूं।
और silver medal goes to Telangana,
इसके साथ ही सीएम योगी 25वीं सब-जूनियर राष्ट्रीय rowing championship 2024 के विजेता खिलाड़ियों के पुरस्कार वितरण कार्यक्रम में भी शामिल हुए और खिलाड़ियों को पुरस्कार दिया।
Kashaboina Abhijit and Pamuni Jashwant.